दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ऐसे पांच हैबिट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो जाने अनजाने में हमें अपने कुप्रभाव से हमारे स्वास्थ्य, शिक्षा, करियर तथा तरक्की में बहुत बड़ी बाधा बनने का काम करते हैं। ये कौन से पांच bad habits हैं हम जान लेते हैं। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Jaiprakash Yadav, teacher and novel writer. तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, bad habits में पहला नंबर हैबिट्स है सुबह लेट तक सोना। देखिए, पहला नंबर हैबिट्स है, यहाँ पर हम लिख दे रहे हैं सुबह लेट तक सोना, सुबह लेट तक सोना। देखिए दोस्तों, सुबह लेट तक सोना ये तो आजकल के ज़माने में एक फैशन की तरह बन गया है कि कितना देर तक हम सो रहे हैं। तो दोस्तों, इस कुप्रभाव से हमें बचना है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमारे करियर, व्यापार, साथ ही साथ शारीरिक स्वास्थ्य को भी हानि पहुंचाने का काम करता है। इसी तरह अब दूसरे नंबर हैबिट्स की तरफ चल रहे हैं। दूसरा नंबर bad हैबिट क्या है? वो है किसी भी काम को कल पर टालना। देखिए, कल पर टालना। देखिए, दूसरा नंबर bad habits है किसी भी काम को कल पर टालना। किसी भी काम को आप कल पर मत टालिए, जो करना है आज ही कर दीजिए। अगर आज वो काम पूरा नहीं होने वाला है तो उसका नवनिर्माण तो कर दीजिए, उसकी शुरुआत तो कर दीजिए। कल पर टालते रहेंगे तो फिर कल वाला काम कब होगा, और हम इसी तरह पिछड़ते चले जाते हैं। अब इसी तरह है bad habits में तीसरा नंबर, तीसरे नंबर टॉपिक की तरफ चल रहे हैं, फालतू की गप्पे मारना। देखिए, फालतू की गप्पे मारना, फालतू की गप्पे मारना। आजकल तो किसी के पास फुर्सत ही नहीं है गप्पे मारने से। कोई काम कह दिया जाए तो उनके पास समय नहीं है, लेकिन फालतू के इधर उधर वाद विवाद, किसी के बीच में टपकना, अर्थात फालतू की गप्पे मारते रहते हैं। बिना समय सीमा के किसी से बात किए चले जाते हैं। एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, कितना समय बीत जाता है कुछ पता ही नहीं चलता है, जो कि ये भी एक बहुत बड़ी बाधा है करियर में आगे बढ़ने के लिए। अब इसी तरह दोस्तों है चौथा नंबर टॉपिक, धूम्रपान। देखिए, स्मोकिंग, धूम्रपान है दोस्तों, ये तो दोस्तों के साथ संगत में पकड़ में आ जाता है धूम्रपान। ये भी हमारे शारीरिक हानि के साथ साथ हमारे स्वास्थ्य, शिक्षा, करियर, व्यवसाय सभी में ये बाधा पहुंचाने का काम करता रहता है। कोई कोई तो बहुत बड़े नशे के आदि भी बनते चला जाता है। और इसी तरह दोस्तों है पांचवा नंबर मोबाइल यूज की समय सीमा। देखिए मोबाइल, पांचवा नंबर है मोबाइल की समय सीमा, मोबाइल की समय सीमा, मोबाइल की समय सीमा अर्थात बिना समय सीमा के मोबाइल को यूज करते रहना, अर्थात फालतू के मोबाइल में पड़े रहना। बहुत से लोग बिना मतलब के सफरिंग करते रहते हैं। कोई एक टॉपिक को देखना है, उसी के क्रम में बढ़ते बढ़ते दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा अपना समय बिताते रहते हैं। या कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो रात दिन गेम में ही पड़े रहते हैं, जिससे उनके स्वास्थ्य पर भी नुकसान पहुंचता है और उनका सारा समय नष्ट होता जाता रहता है। ऐसे बहुत से लोग हैं जिनका 25 से 30 प्रतिशत एक दिन का मोबाइल में ही व्यतीत होता है। इन कुप्रभावों से बचा जा सकता है। देखिए दोस्तों, ये सभी bad habits हैं, आपने जानबूझकर इनकी आदत नहीं पकड़ी है, ये जाने अनजाने में हमारे अंदर तक घुस चुके हैं ये पांचों हैबिट्स। अब इससे निकलना मुश्किल है, मुश्किल है, लेकिन एकदम से ऐसा नहीं है कि इसे नहीं निकला जा सकता है। दोस्तों, जब बुरे आदत अपने आप आ सकते हैं तो अच्छे आदत को भी लगाना पड़ता है। अच्छे आदत अपने आप तो नहीं आएंगे, लेकिन अगर हम प्रयास करेंगे तो अच्छे आदत को बना सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट के रूप में ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से किसी को लाभ हो रहा है तो उस ज़रूरतमंद लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए, जिससे उनका भी लाभ हो सके। अगर आप भी इन पांचों में से किसी भी एक अवगुण के शिकार हैं तो आपको भी सावधान होने की ज़रूरत है और धीरे-धीरे इस क्रम को छोड़ा जा सकता है। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और उत्साह बढ़ाने के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि उससे मेरा उत्साह बढ़ता है। वीडियो को प्रेम पूर्वक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।